आप में से कई सारे लोग ऐसे हैं जो कि mahindra thar 5 door का इंडिया के अंदर इंतज़ार कर रहे हैं। तो फाइनली ये आज का वीडियो इसके लिए होने वाला है। Thar 5 door के ऊपर कुछ चीज़ें चेंज हुई है, including its launch date. In fact launch date के अंदर सबसे बड़ा चेंज है और वो क्या है इस वीडियो के अंदर हम बताते हैं। लेकिन सबसे पहले इंट्रोडक्शन यही था, Thar 5 door की 0 से Z तक की सारी डिटेल्स आपको मिल जाएगी। तो बिना किसी देरी के let's get started. इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं Thar 5 door की इंजन एंड गियरबॉक्स ऑप्शंस के बारे में, लॉन्च डेट के बारे में, प्राइसिंग के बारे में। इनफैक्ट लॉन्च डेट के अंदर चेंज हो चुका है और फाइनली एक लास्ट, मतलब आप बोल सकते हो फाइनलाइज्ड होके हमारे पास इंफॉर्मेशन कंफर्म्ड होके आ चुकी है। तो वो कौन सी लॉन्च डेट होने वाली है उसके लिए वीडियो में एंड तक बने रहना। बाकी शुरू से मतलब स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले engine and gearbox options की बात करते हैं, वहाँ पे कौन से ऑप्शंस आपको कितने वेरिएंट्स के साथ में मिलेंगे उसकी भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले इंजन की बात करें तो 2.2 लीटर का आपको एम हॉक डीजल इंजन देखने को मिलेगा और 2 लीटर का पेट्रोल इंजन देखने को मिलेगा, जो टिपिकली अभी Thar 3 door के साथ में भी आ रहा है। गियरबॉक्स ऑप्शंस की बात करें तो 6 स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन मिल जाएगा, 6 स्पीड का ऑटोमेटिक टॉर्क कन्वर्टर भी आपको देखने को मिल जाएगा। उसके अलावा और कोई ऑप्शन आपको वहाँ पे नहीं मिलेगा। तो बेसिकली तगड़े इंजन है एम हॉक और एम स्टॉलन का पेट्रोल, इस वजह से टॉर्क कन्वर्टर और मैनुअल ट्रांसमिशन is the मतलब क्वाइट ओके इस टाइप आप बोल सकते हो उसको। उसके अलावा और कोई ऑप्शन की ज़रूरत नहीं होने वाली है in terms of gear box options. बाकी रियर व्हील ड्राइव का भी ऑप्शन मिलेगा, ऑल व्हील ड्राइव का भी ऑप्शन होगा, 4x4 का भी ऑप्शन आपको मिल जाएगा। फिर वो आगे बात करते हैं कि कैसे कैसे प्लेस होगा इन टर्म्स ऑफ वेरिएंट्स, तो वही हमारा नेक्स्ट पॉइंट होने वाला है। तो बेसिकली Thar 5 door के साथ में वेरिएंट्स ऑप्शंस कितने आएंगे। रियर व्हील ड्राइव के आपको पर्टिकुलर वेरिएंट्स देखने को मिल जाएंगे, ऑल व्हील ड्राइव के भी मिल जाएंगे, 4x2 basically rear wheel drive मतलब 4x2 ही समझ लो, और 4x4 के भी ऑप्शंस मिल जाएंगे। सबसे कम ऑप्शन आपको 4x2 के साथ में मिलेंगे, उसके अलावा ऑल व्हील ड्राइव और 4x4 आपको देखने को मिल जाएंगे। तो इतने ऑप्शंस है अभी। तो 4x4 तो आपको ऑलमोस्ट सारे ही वेरिएंट्स के साथ में देखने को मिलेगा, ऐसा रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग तो अभी चल रहा है। बाकी फीचर्स वाले वेरिएंट्स की अकॉर्डिंग बात करें तो 3 डोर के साथ में अभी जैसे लाइनअप पूरा चल रहा है, AX, MX, LX, LX के साथ में भी ओपन टॉप, हार्ड टॉप जैसी चीज़ें जो है वो, हालांकि 5 door Thar के साथ में कोई हार्ड टॉप मतलब सॉफ्ट टॉप जैसी चीज़ नहीं होगी, ओनली हार्ड टॉप का आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो वो एक चीज़ है। लेकिन वेरिएंट्स के अकॉर्डिंग बात करें तो जितने 3 डोर के साथ में है उतने ही नंबर ऑफ वेरिएंट्स आपको 5 डोर के साथ में भी मिलेंगे, उसके कॉन्फ़िगरेशन अलग सिर्फ हो सकते हैं। बाकी फाइनली लॉन्च और प्राइस की बात करें, सबसे पहले बात करें लॉन्च की तो 15 अगस्त 2024 इंडिपेंडेंस डे के दिन इसको लॉन्च किया जाएगा, और वो भी at the price of 16 to 22 lakhs ex showroom, मतलब जो हम सोच रहे थे वही होने वाले। हम लोगों ने आपको पहले भी बोला था कि गाड़ी की प्राइसिंग थोड़ी सी हायर साइड पे जाएगी, क्योंकि अभी जो थार 3 डोर चल रही है उसकी भी प्राइस आपको ऑलरेडी पता है कितनी है, ऑन रोड चल रही है। दिल्ली के अकॉर्डिंग भी बोले तो 21 से ऊपर जा रही है, तो इस वजह से इसका तो यहाँ तक जाना बनता है। 22 एक्स शोरूम है, लेकिन ये भी अभी रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग है। हमें ऐसा एक्सपेक्टेड है कि हम ऐसा आपको अभी से सजेशन या फिर रिकमेंडेशन या फिर बोल लो कि हमारी एक्सपेक्टेशन अभी इतनी है कि गाड़ी की प्राइसिंग आपको ऑलमोस्ट 23.5 लाख एक्स शोरूम तक जाएगी। तो यहाँ तक तो पॉसिबिलिटीज़ है, क्योंकि ऑलमोस्ट ऑन रोड की बात करें तो टॉप एंड वाला 4x4 thar 5 door आपको मिल जाएगी 26 के अराउंड ऑन रोड की मैं बात कर रहा हूँ। बाकी फाइनली फीचर्स की बात कर रहे हैं, गाड़ी के साथ में आपको फीचर्स कितने देखने को मिल जाएंगे। अभी यहाँ पे मैं आपको ओवरऑल फीचर्स के बारे में बताऊंगा, ना कि वेरिएंट वाइज फीचर्स, क्योंकि वेरिएंट के साथ में पर्टिकुलर वेरिएंट के साथ में कितने फीचर्स आएंगे वो तो गाड़ी के ब्रोशर के आने के बाद पता चलेगा। लेकिन अभी हमारे पास रिपोर्ट्स की इन्फॉर्मेशन है स्टिल, मतलब ऐसा मान सकते हो मीडिया सोर्सेज की इन्फॉर्मेशन है, तो उस इन्फो की वजह से आप ये बोल सकते हो कि 50-50 चांसेस है। तो इसी वजह से हम लोग ये नहीं बोल रहे कि ये कंफर्म है except the launch date. Launch date हमें पता है कंफर्म हो चुकी है, तो इस वजह से हमने आपको बोला कि इंडिपेंडेंस डे को लॉन्च हो रही है, बी रेडी। लेकिन फीचर्स की बात करें क्या होंगे, सबसे पहला फीचर होगा प्रैक्टिकलिटी। जो लोग थे, मतलब अभी थार 3 डोर को यूज़ करने वाले जो लोग हैं, खरीदने वाले लोग हैं, वो लोग मोस्टली ऐसे लोग होंगे, आप नोटिस करना या फिर पूछना कोई किसी के पास है तो थार 3 डोर लेने वाले मोस्टली ऐसे लोग हैं जो थार 3 डोर को एज ए सेकेंडरी कार ले रहे हैं। एज ए सेकेंडरी कार वो लोग इसीलिए ले रहे हैं क्योंकि उनको भी पता है प्रैक्टिकलिटी गाड़ी के अंदर नहीं है। 2 डोर मतलब ऑलमोस्ट 2 जनों की 2 पर्सन की कैपेसिटी है गाड़ी की सीटिंग कैपेसिटी। उसके अलावा आप लगेज कैरी कर सकते हो गाड़ी के साथ में। उसके अलावा प्रैक्टिकलिटी बहुत कम है जो फुलफिल करेगी thar 5 door. आपको स्पेस मिलेगी, ज़्यादा कंफर्ट मिलेगा, सीटिंग पोजीशनिंग भी उस हिसाब से मैनेज की जाएगी कि आपको थोड़ा सा कंफर्ट ज़्यादा मिले। जो थार 3 डोर अभी चल रही है उसके सस्पेंशन के कंपैरिजन में 5 डोर के सस्पेंशन को और भी ज़्यादा सॉफ्टर किया जाएगा। उस वजह से नहीं कि ऑफ रोड में थोड़ा बहुत भी कॉम्प्रोमाइज़ या फिर ऐसी चीज़ हो, लेकिन उस वजह से कि 5 डोर के हिसाब से बना रहे तो थोड़ा बहुत तो उसके अंदर convenience in terms of comfort वो चीज़ होनी चाहिए। तो ये चीज़ thar 5 door आपको फुलफिलमेंट प्रोवाइड करेगी। उसके अलावा बात करें तो 9.25 इंच की इंफोटेनमेंट सिस्टम आपको thar 5 door के साथ में मिल जाएगी। फुल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलेगा, 6 एयरबैग स्टैंडर्ड, ऑब्वियसली आपको सिंगल पेन सनरूफ भी देखने को मिलने वाला है, क्योंकि मैंने आपको पहले भी बोला था कोई सॉफ्ट टॉप जैसी चीज़ ऑप्शन के तौर पे नहीं होगी, सिर्फ इकलौता आपको हार्ड टॉप देखने को मिलेगा। तो इस वजह से सिंगल पेन सनरूफ आपको thar 5 door के साथ में मिलेगा। स्टीयरिंग व्हील आपको स्कॉर्पियो एन के जैसा देखने को मिलेगा।
स्टिल गाड़ी के कैरेक्टर की बात करें तो वो थोड़े से ओल्डिश होंगे, जैसे कि बाहर की ओर डोर पे आपको वो नट बोल्ट्स का दिखना, वो गैप्स वगैरह का, मतलब जानबूझ के वो गैप्स को दिखाना, वो चीज़ें बयां करती है इस गाड़ी के कैरेक्टर्स को, जो कि आप रफ एंड टफ बोल सकते हो, ओल्ड is gold वो वाले भी वर्ड यूज़ कर सकते हो जो थार 3 डोर के साथ में है। मैं एक्सटीरियर बॉडी की बात कर रहा हूँ, तो उस हिसाब से कैरेक्टर सेम होंगे, लेकिन फीचर्स आपको बहुत तगड़े देखने को मिलेंगे। कूल्ड ग्लव बॉक्स मिल जाएगा, रियर के अंदर आपको प्रॉपर AC vents controller के साथ में मिलेंगे, रियर के अंदर आपको पावर प्लग्स पॉइंट्स देखने को मिलेंगे, टाइप सी के भी प्लग्स आपको देखने को मिलेंगे, वायरलेस एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कार प्ले भी आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये सारी चीज़ें in terms of latest features होने वाली है। और क्या फीचर्स को आप एक्सपेक्ट कर सकते हो वो आप कमेंट डाउन करके हमें बता सकते हो। कमेंट सेक्शन पूरा आपके लिए खुला पड़ा है। बाकी thar 5 door के साथ में ऑटो डिमिंग IRVM भी आपको देखने को मिलेगा। फोल्डेबल ORVM तो अभी आप एक्सपेक्ट ना करो तो ही अच्छा है, उतना भी मतलब नहीं होगा, क्योंकि मैंने पहले भी बोला एक्सटीरियर बॉडी थोड़ी सी कैरेक्टर को दिखाएगी, थार के मतलब जो पुराने कैरेक्टर है वो शो करेगी, तो इस वजह से आप उतने भी ज़्यादा एडवांस फीचर्स एक्सपेक्ट ना करो तो अच्छा होगा। तो ये चीज़ है। बाकी इलेक्ट्रोकॉमिक स्टीयरिंग व्हील एडजस्टमेंट आपको देखने को मिलेगा, एज पर the reports अभी चल रहा है, जैसा XUV 700 के साथ में चल रहा है। हो सकता है इलेक्ट्रोकॉमिक ना हो, लेकिन still manually height and tilt adjustable तो मिलेगा। तो इतने ही फीचर्स है। I hope आपको ओवरऑल वीडियो की इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करके जाना। बाकी मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों ड्राइव सेफ, thank you.